ख्वाईशे होती है पूरी अजमेर बाबा की दर्गा में जन्नत मिलती है सबको यहां अजमेर बाबा की दर्गा तो दोस्तों आज हम लोग अजमेर शरीफ पहुंच चुके हैं दो घंटे धाई घंटे का सफर था जैपूर से बाई रोड ही हम लोग गह वहां और मतलब क्या बता है अमेजिंग फिलिंग था मेरा पूरा एक गलियों से गुजरती हुई अजमेर बाबा का दर्गा था हम लोग पूरा गली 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 से जा रहे थे मतलब इतनी अच्छी फिलिंग आ रही थी दोस्तों मैं आप लोग को बता नहीं सकती हूँ तो रश देखकर आप लोग को समझ में आ रहा होगा कितनी अच्छी खासी वहां पे भीड थी हम लोग बस अभी दर्गा में पहुंच नहीं वाले है वहां पे एक भाई जान थे जिन्होंने हम लोग की बहुत अच्छे से मतलब हेल्फ करी हम लोग को पूरा अच्छे से बाबा का दर्शन करवाया अजमेर बाबा का जैसा कि देख रहें दोस्तों हम लोग बस अब पहुंचने वाले हैं अंदर बहुत ही अच्छी खासी भी आप लोग को देखने को मिल रहा है तो आप लोग देखिए पूरा मेरा एंड तक वीडियो आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा प्लीज रचनाजाद फैक्टरी में टूर्स एंड ट्राबल्स में और शेर सब्सक्राइब लाइक कॉमेंट जरूर कीजिएगा स्पेशल थैंक माई आल दे वीवर्स तो देखिए हम लोग अब अंदर पहुंच चुके हैं सबसे पहला जो में दर्वाजा था वहां पर सबने टच किया तो हम लोगों ने भी इसको टच किया और यह देखिए पूरा दर्वाजा के अंदर का व्यूंट है हम लोग सब दीरे दीरे जा रहे थे उसके बाद वहां पर मेरे हस्बंड ने एक चत्तर पर्चस किया चराने के लिए तो मेरे बेटे ने ही उसको कैरी किया था फिर वहां पर हम लोगों ने एक एक अपने सर को ढख लिया था वहां पर ऐसा रूल है कि सर को ढख लेना पड़ता है वह देखें मेरा बेटा जा रहा है उसके हाथ में पूरे मतलब ठाली है इसमें चत्तर है और कुछ और है जैसे थागा और अगरबत्ती और फ्लावर्स हम लोग दिरे दिरे अंदर की तरफ जा रहे हैं मुझे कुछ समझ में यह नहीं आ रहा था दोस्तो इतना जयाता मतलब रस्त था और जग्याइध इतना अच्छा था पुछ समझ में नहीं आ रहा था एक जैसा है सब जगह उन्दब लग रहा था देखने को तो हम लोग अभी बार रहे धीरे धीरे अंदर की और अधर मेरा बेटा और इसके पापा कि अंदर जाने से पहले हम लोग ने अपने हाथ भी धुए थे वहाँ पे एक बना हुआ थो जहां पे रूल था अपना हाथ धोना है बहुत ही ठंडा पानी था दोस्तों यहां पे हम थोड़ा सा वेट कर रहे थे अपनी सासुमा के लिए फिर हम लोग बढ़ने लगे यह देखे मेरे बेटे के हाथ में है पिर आसा रूल है थोड़ा सर में रखना पड़ता है तो फिर मैंने बेटे को कहा कि सर में रखो बहुत ही अच्छा सा पॉजिटिव वाइप्स हम लोगों को में रहा था अंदर तो आपने वीडियो नहीं ले पाई लेना माना था तो फिर यह बाहर पर सारा था मननत का धागा तो आपने अपने अपने हिशाब से मंगनत का धागा बांद लिया मेरा बेटा भी बादा क्याते है कि जब पूरा हो जाता है फिर यहां पर आके उसको और यह देखिए यह था वहां पर एक दुकान जहां पर मैंने दर्वाजा खरीदा वहां का अजमेर शरीफ दर्वाजा बहुती सुन्दर सा है दोस्तों मै अएक दिन अपने एक वीडियो में सारे जो भी मैंने पर्चिस किये हैं इसका भी मैं दिखाऊंगे थांक यू बाबाई